तो भैया जब से ये कोरोना का ट्रेंड आया है ना, किसी और का फ़ायदा हुआ हो या ना हो, लेकिन जो हमारे देश के फ्यूचर जनरेशन है यानी कि स्टूडेंट्स, उनका फ़ायदा बहुत अच्छे तरीके से हो गया है। अब वो चाहे घर पे बैठ के होमवर्क ना पूरा करने से हो या फिर ऑनलाइन पेपर में नकल करने से, ठीक है। तो इस video में आपको सिंपली ऐसी ऐसी ट्रिक्स बताऊँगा, ठीक है, जिससे जो आपके ऑनलाइन पेपर्स होते हैं उसमें आप सिंपली अगर आप फेल भी होते होगे तो आप सिंपली टॉप कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना लेते हुए video को शुरू करते हैं। दोस्तों video को शुरू करने से पहले आपको बता दें कि अगर आप हद से ज़्यादा संस्कारी हैं और आप कभी नकल करके पेपर नहीं देते हैं तो आप ये video मत देखिए, ठीक है, क्योंकि आपका संस्कार का लेवल इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि अब भाई आप नीचे कमेंट में लिखोगे अरे ये क्या अपलोड कर रहा है तू, ऐसे ऐसे मतलब बहुत सारे टिपिकल कमेंट्स, ठीक है। तो मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, अगर कुछ ज़्यादा हाई लेवल के संस्कारी हो तो video को यहीं पे छोड़ के चले जाओ, ठीक है। और बाकी जो नकल वाली आर्मी है वो तो देखेगी video को, ठीक है। तो चलिए video को शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपके पास स्कूल से लिंक आता होगा Google form का, कैसे पेपर होता है, ठीक है। तो सिंपली आपको क्या करना है, पहले तो उस लिंक को ओपन कर लेना है, ठीक है। अब जैसे मैं ये लिंक है मैंने, चूँकि ये पेपर मैंने ही बनाया है, ठीक है। अभी देख सकते हो ये पेपर ओपन हो चुका है, यहाँ लिखा है यहाँ पे exam how to do cheating और ईमेल एड्रेस, ठीक है। तो सिंपली आपको करना क्या है, अभी कुछ नहीं करना, अभी इसको ओपन कर लेना है और ये सारी एक दो सेटिंग आपको सिंपली क्या करनी है, यहाँ क्रोम पे दिख रही है थ्री डॉट्स, उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे दिख रहा है सेटिंग, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा है सिंक एंड गूगल सर्विसेज, इस पर क्लिक कर देना है और देखिए सारी चीज़ें आ रही हैं स्क्रीन पे, सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पे लिखा है टच टू स्क्रीन, तो ये आपका ऑफ होगा तो इसको ऑन कर लेना है, ठीक है। अब मान लीजिए इसको हमने ऑन कर लिया, अब आते हैं हम जरा अपने पेपर पे, ठीक है। तो देखो ये तो पहले साइंस का आ गया, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिख रहा है अभी मैं आपको साइंस का बताता हूँ और साइंस मैथ दोनों का बताऊँगा, ठीक है, चिंता मत करिए आप। यहाँ पे सिंपली मैं डाल देता हूँ अपना ईमेल, ठीक है, ईमेल डाल दिया है। और अगर आपको कोई भी क्वेरी मुझसे करनी हो तो इस मेल पे आप मुझसे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये समझ लो मैंने अपना मेल रिवील कर दिया, ओके। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे देखो दिख रहा है क्वेश्चन, ठीक है, which of the following gases is used in the storage of fat and oil containing foods for a long time, ठीक है। तो अगर तुम क्लास टेंथ के हो तो फिर ये तुमको क्वेश्चन पता होगा, नहीं पता है, ठीक है, तो पता चल जाएगा। तो सिंपली क्या करना है, अभी हमने टच टू स्क्रीन वाला ऑप्शन इनेबल किया था, तो अब हम अपने क्वेश्चन को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। इस पर थोड़ा प्रेस किए रहना है और इस क्वेश्चन को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको वेब सर्च कहीं नहीं जाना है, आपको देख के नीचे दिखने लगा ना, इसको थोड़ा सा, ये हमने क्वेश्चन को सेलेक्ट किया है ना, ये देखिए, और इसको थोड़ा सा ऊपर कर देना है और ये देखिए, और हमारा आंसर आ गया है, ठीक है, which of the following gases is used, और देखिए the answer is nitrogen, okay, ठीक है। तो नाइट्रोजन है तो हम नाइट्रोजन पर क्लिक कर देते हैं।
ठीक है, तो अब आपको पता लग गया साइंस में कैसे चीटिंग करनी है। ठीक है, अब बचा मैथ, तो मैथ का भी मैं आपको सिंपली बता देता हूँ। ठीक है, तो ये अभी हम कर देते हैं नेक्स्ट, ओके, और नेक्स्ट करने के बाद ये आ गया मैथ्स। ठीक है, यहाँ पे लिखा है, क्वेश्चन लिखा है b is equal to three then any integer can be expressed as a, मतलब किस फॉर्म में। ठीक है, तो मैं आपको सिंपली बता दूं इसके दो मेथड हैं। एक तो मेथड यह है कि अगर आपको क्वेश्चन लगता है एनसीईआरटी का है और यहाँ पे मिल जाएगा तो सिंपली इसको करके और फिर यही मेथड यूज करके और यहाँ पे हम देख सकते हैं the answer is b is equal to three. ठीक है, तो आंसर हमारा पता चल गया कि सॉरी एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो अभी आंसर देख सकते हो यहाँ पे किस फॉर्म में आएगा, R three Q three Q plus one. तो एक तो मेथड ये हो गया, और एक मेथड क्या है कि मान लो ये क्वेश्चन एनसीईआरटी का नहीं है, किसी और उसका है और आपको गूगल पे नहीं मिल रहा है, तो सिंपली आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है और स्क्रीनशॉट लेकर इसको क्रॉप कर लेना है आपको क्वेश्चन को, और सिंपली इस क्वेश्चन को डाउटनट ऐप पे जाके और फिर वहाँ से पूछ लेना है। ठीक है, डाउटनट ऐप आप इंस्टॉल, ठीक है, तो आप डाउटनट ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा। यहाँ पे डाउट लिखा है, इस पर क्लिक करके और फिर ये गैलरी लिखी है, इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से हमें अपने क्वेश्चन को सिलेक्ट कर लेना है। क्वेश्चन हमने सेलेक्ट कर लिया और क्वेश्चन को सीधे फाइंड सोल्यूशन पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो जैसे हमने फाइंड सोल्यूशन पे क्लिक किया, यहाँ से हमें सारे हमारे जो क्वेश्चंस हैं वो दिख जाएंगे। ठीक है, गूगल गूगल मतलब सारी चीज़ें आप वीडियो सोल्यूशन देख के इसको सिंपली उसी समय समझ सकते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर चूंकि मुझे पता चल गया तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ ए, और ये ए हो गया और हम कर देते हैं सबमिट। ठीक है, अभी हमने सबमिट किया। अब हम ज़रा देखते हैं व्यू स्कोर का क्या रिजल्ट अपना, और देख सकते हैं फोर अपॉन फोर। ठीक है, अब मैं थोड़ा सा पढ़ता हूँ, इसमें कुछ फीडबैक भी आया शायद, टू ऑफ टू पॉइंट्स। अरे फीडबैक देखिए क्या लिखा, नकल मत कर बोर्ड में फेल हो जाएगा। वाह, मतलब <laughs> और फिर ये दूसरा क्वेश्चन है, अबे फिर नकल, तू तो पक्का फेल होगा। मतलब बहुत बढ़िया हमारा पेपर हो चुका है। ठीक है, चलिए तो बोर्ड की चिंता नहीं करेंगे अभी, बोर्ड की आप प्रिपरेशन करिए। लेकिन अगर आपको ये तरीका थोड़ा सा भी पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी। ठीक है।